Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक रिव्यू शेयर करने वाली हूं जो कि है एक बहुत ही कॉम्पैक्ट सा प्रोडक्ट और ये एक FOOD PROCESSOR है Hamilton Beach ब्रांड का। तो उम्मीद करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगा, आपको पसंद आएगा। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये कॉम्पैक्ट सा FOOD PROCESSOR जो कि Hamilton Beach ब्रांड का है। Hamilton Beach ब्रांड एक अमेरिकन कंपनी है और ये एक हाई एंड ब्रांड है। तो देखते हैं किस तरह का है ये प्रोडक्ट और क्या-क्या फीचर्स हैं इसके। सबसे पहले तो इसे अनबॉक्स करके देख लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इस बॉक्स के अंदर हमें मिल रही हैं। पैकेजिंग की जहाँ तक मैं बात करूँ, बहुत ही अच्छे से पैक होके आया था। कार्डबोर्ड की कटिंग ही इस तरह से थी कि जिसमें आपका प्रोडक्ट आराम से सेफली सेट हो जाए। तो ये देखिए, आप कार्डबोर्ड की कटिंग आप देख पा रहे हैं, इसके बीच में ये सारी चीज़ें रखी हैं। इसमें थर्माकोल वगैरह का यूज़ नहीं था, बट कार्डबोर्ड की कटिंग की वजह से ये बिल्कुल फिक्स था अपनी जगह पे। तो चलिए, ये सारी चीज़ें मैंने निकाल ली हैं। सबसे पहले ये है इसका बाउल जिसके अंदर सारी चीज़ें हमारी प्रोसेस होंगी। इसकी कैपेसिटी 8 कप्स के अराउंड है और इसके अंदर ये मैंने लगा दी है इसकी चॉपिंग ब्लेड। तो इसके साथ एक तो चॉपिंग ब्लेड मिलती है हमें और एक मिलती है ये डिस्क। ये डिस्क रिवर्सिबल है और ये दोनों तरफ से काम करती है। एक तरफ इसमें स्लाइस लिखा हुआ है, एक तरफ श्रेड लिखा हुआ है। तो जिस तरफ जो चीज़ लिखी है उस तरफ आप लगाएंगे तो वो ही वर्क करेगा। तो इस तरह से एक ही डिस्क में इसमें दो काम हो रहे हैं। तो उसको इस तरह से ऊपर लगा सकते हैं। अभी मैं आपको चॉपिंग ब्लेड लगा के दिखा रही हूँ और इसका जो लिड है वो लॉक सिस्टम के साथ में है। जनरली जो लिड आते हैं उसमें साइड में वो फंस जाता है, इस तरह के फ्लिप वाले लॉक नहीं होते हैं। तो इसमें इस तरह से दिया हुआ है जो काफ़ी सिक्योर रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ग्रूव्स बनी हुई हैं, इसमें इसको अटैच करके इस तरह से लॉक कर देंगे। दोनों तरफ से सेम वे ही ये लॉक होता है। ये देखिए, इसको आपने सेट करना है हैंडल के साथ में हैंडल और साइड में ये ग्रुप्स एक साथ आनी चाहिए ताकि आपका ये लिड अच्छे से लॉक हो जाए। आपकी सारी चीज़ें अच्छे से लॉक होंगी तभी ये अच्छे से काम करेगा। ये इसका एक लार्ज पुशर है जिसकी हेल्प से आप बड़ी चीज़ों को इसमें डालते टाइम पुश कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से, और इसके पीछे एक पॉइंट है, इसको प्रेस करते हुए इसको अंदर फिक्स किया जाता है। ये देखिए इसके ऊपर एक और होल है जो कि स्मॉल पुशर के काम आता है। जैसे कैरेट वगैरह अगर हमने श्रेड करनी है तो इसमें कैरेट डाल दीजिए और ऊपर से इससे पुश कर सकते हैं। तो इस तरह से दो इसमें पुशर।
इसका जो प्लग पॉइंट है वो थ्री पिन तो है, बट ये यूरोप एंड अमेरिका में जो प्लग चलते हैं वो वाले हैं, तो ये हमारे इंडियन स्विचेस में काम नहीं करते हैं। तो उसके लिए इन्होंने इसके साथ एक अलग से प्लग दिया हुआ है जो कि एज अ कनेक्टर इसमें काम करेगा। तो ये देखिए, इसको मैं हटा दूंगी, इसके ऊपर जो कवर लगा हुआ है और इसके ऊपर ये जो इन्होंने कनेक्टिंग प्लग दिया हुआ है इसको हम अटैच कर देंगे। फिर हमारे नॉर्मल जो इंडियन प्लग्स होते हैं उनमें ही आराम से काम करेगा। तो इस तरह से ये है। साथ ही इसकी जो कॉर्ड लेंथ है वो भी काफ़ी डिसेंट सी है, बहुत ज़्यादा लंबी तो मैं नहीं कहूँगी, बट ये इतनी है कि आप इसको थोड़ी सी दूरी पर प्लग कर सकते हैं। तो इस तरह से ये है। और ये इसकी मेन मोटर के नीचे आपको दिखाती हूँ मैं, इसके बेस में इस तरह के एंटी स्किड लेग्स हैं फोर, तो इससे काफ़ी अच्छे से वैक्यूम क्रिएट हो जाता है और ये अपनी जगह से खिसकता नहीं है। अगर आपको इसको स्टोर करना है तो इसके नीचे कॉर्ड को रोल करने के लिए भी स्पेस दिया हुआ है। साथ ही बैक साइड से इस तरह का एक लूप सा दिया हुआ है जिससे आपका ये वायर मुड़ेगा नहीं और इस तरह से आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए कॉम्पैक्ट सी है, इसकी मोटर काफ़ी छोटी सी है और इसके ऊपर जो ये बाउल है ये एज it is लग जाता है। आपको हैंडल के साथ हैंडल मिलाना है, बस इस तरह से पूरा सेटअप लग जाता है। इसको आपको रोटेट करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आ जाते हैं इसके पैनलिंग की तरफ। यहाँ पर सारी चीज़ें मेंशन हैं। यहाँ पर ये फोर बटन दिए हुए हैं जिसमें एक तो ऑन ऑफ के लिए है और इसमें दो स्पीड हैं, साथ ही एक पुश बटन। इसके साथ ही यहाँ पे पिक्चर्स भी बनी हुई हैं जिसपे वन टू थ्री लिखा हुआ है, यानी कि जब आप श्रेड करें या ग्राइंड करें तो किस तरह से आप कितनी स्पीड पर करें, तो वो सारी चीज़ें हैं। तो देखिए मैंने ऑन कर दिया है और ये अच्छे से रोटेट हो रहा है। तो अभी इसे क्लीन करेंगे फिर हम इसे यूज़ करेंगे। तो चलिए इसकी परफॉर्मेंस चेक करने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ी सी गाजर, एक मूली, टमाटर और प्याज लिया हुआ है। तो इसकी डिस्क में जैसे मैंने आपको बताया रिवर्सिबल है ये, एक तरफ श्रेड कर सकते हैं और एक तरफ से स्लाइस कर सकते हैं। तो जिस तरफ आप रखेंगे वो वाला फंक्शन इसका काम करेगा। और इसमें सिंपल एक ही डिस्क मिलती है। तो इस तरह से इसका लिड हम हटा देंगे। इसके अंदर जो ये एस चॉपिंग ब्लेड है वो उसको हटा दिया है। और अब ये जो अंदर एक पाइप सी होती है इसमें, उसमें हम फिक्स कर देंगे ये ब्लेड। तो अभी जिस तरफ से हमने रखा है वो श्रेड करने के लिए रखा है। उसके बाद यहाँ पर इसको फिक्स कर देंगे और इसके बाद इसको लॉक कर देंगे। तो आपने देखा पीछे अगर आप हैंडल के साथ ऊपर से अच्छे से अटैच करते हैं, उसको प्रेस करते हैं तो हैंडल बहुत अच्छे से लॉक हो जाते हैं। इस तरह से ये पूरा लीक प्रूफ हो जाता है, यानी कि आपको टेंशन नहीं है कि कुछ आपका चीज़ें लीक करेंगी बाहर। अब मैंने इसका पुशर लगा दिया है और जो स्मॉल होल है उसमें से हम कैरेट को अंदर पुश करेंगे। तो कैरेट का साइज़ आप चेक कर लें एक बार कि इसमें कितनी जा रही है। अगर थोड़ा सा आपको छोटा लग रहा है तो या तो आप बिग माउथ का यूज़ कर सकते हैं या फिर इसको स्लाइस कर सकते हैं बीच से। तो ये एकदम परफेक्ट है, पूरी गाजर अंदर जा रही है आराम से। तो यहाँ पर मैंने प्लग ऑन कर दिया है। आप स्लाइस करें, चॉपिंग करें या श्रेड करें, हमेशा ध्यान रखें कि ब्लेड आपका चलता हुआ होना चाहिए जब आप उसके ऊपर कोई इंग्रेडिएंट ऊपर से पुश कर रहे हैं। उससे क्या होता है, वेस्टेज कम होता है। जो स्टार्टिंग में आपका रहेगा, चलती हुई ब्लेड के ऊपर जब जाएगा तो वो बहुत ही ईजिली कट कर निकलता है। अदरवाइज़ आपका स्टार्टिंग का पार्ट भी वेस्ट जाएगा और लास्ट का भी। तो इस तरह से आप ध्यान रखें। और ये देखिए बहुत ही जल्दी ये श्रेड हो गई हैं सारी गाजर, चार पांच थी ये। अनलॉक करने के लिए भी साइड से जैसे आपको ये फ्लैप ओपन करने हैं और लिड को हटा देना है। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक छोटा सा पीस जस्ट वेस्ट हुआ है, वो भी इसलिए क्योंकि वो लास्ट का पीस हार्ड होता है। और श्रेड देखिए काफ़ी अच्छे से हुआ है और काफ़ी ड्राई है ये, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं निकला है। जो ब्लेड शार्प नहीं होते हैं उनमें बहुत सारा पानी नीचे आ जाता है, वो चीज़ यहाँ पे नहीं है। अगेन मैंने सेम जार को क्लीन किया है और अब इसमें हम स्लाइसिंग देखेंगे कि स्लाइसिंग किस तरह से हो रही है। तो सेम डिस्क को हम रिवर्सिबल वे में इस तरह से सेट कर देंगे। ये डिस्क मैंने क्लीन नहीं किया, जैसे थी वैसे ही मैंने इसको लगा दिया है और अब इसको अगेन लॉक कर दिया है। तो यहाँ पर मूली को मैं स्लाइस करके दिखा रही हूँ, ये छोटी सी मूली है और इसके लिए यहाँ पे पहले ऑन कर लिया, फिर ऊपर से मूली को पुश करना शुरू किया है और ये देखिए कितनी बढ़िया इसकी स्लाइसिंग हो गई है। यहाँ पर फर्स्ट बटन से ही आप इसको ऑफ कर सकते हैं। इस तरह से लॉक खोल लिया है और अब मैं आपको स्लाइसिंग दिखाती हूँ किस तरह की हुई है। ये देखिए एकदम अच्छी सी फाइन स्लाइसिंग है इसमें। तो इस तरह से ये स्लाइसिंग हो गई है। नेक्स्ट मैं बनाने जा रही हूँ Vegetable Vermicelli Upma, जिसके लिए खूब सारी वेजिटेबल्स की हमें ज़रूरत होगी। तो यहाँ पे बारीक वाली जो सेवियाँ हैं उससे मैं बनाऊँगी ये उपमा। तो यहाँ पर कुछ कैप्सिकम, कैरेट, बीन्स, टमाटो और अनियन मैंने लिया है और एक ली है ग्रीन चिली। तो ये सारी चीज़ें मैं एक साथ ही इसमें चॉप करूँगी। थोड़े से पीज़ एंड कॉर्न भी मैंने लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने चॉपर को अच्छे से क्लीन कर लिया था, इसकी एस ब्लेड को मैंने लगाया है और सारी चीज़ों को मैंने एक साथ इसमें ऐड कर दिया है। और इसके बाद हम ये लास्ट पुश बटन जो है इसकी हेल्प से इसको थोड़ी थोड़ी देर में प्रेस करेंगे ताकि इसकी जो चॉपिंग है वो इवन हो। तो आप देख सकते हैं दो तीन ही पुश में ये इस तरह से चॉप हो गई हैं सारी। कैरेट थोड़ी सी हार्ड थी तो उसके दो पीस यहाँ पे थोड़े से मोटे रहे हैं, बट एक तरह के टेक्सचर की जब वेजिटेबल होंगी तो उनको पुश करके आप आराम से चॉप कर सकते हैं जितने भी साइज़ में आपको चाहिए। तो यहाँ पर Vegetable Upma बनाने के लिए मैंने ऑयल डाला है। ऑयल में राई और करी पत्ता डालकर ये सारी चॉप्ड वेजिटेबल मैंने डाल दी हैं। मैंने तो थोड़ी सी फाइन चॉप की हैं, बट आप थोड़ी सी मोटी भी इन्हें रख सकते हैं। बच्चे अधिकतर वेजिटेबल नहीं खाते हैं खाने में, तो आप इस तरह से बारीक चॉप करके उनको डाल दें तो उनको पता भी नहीं चलेगा। इनको फ्राई करने के बाद इसमें मैंने स्वीट कॉर्न और पीस भी ऐड कर दिए हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़े से मसाले, जिसमें धनिया पाउडर, साथ ही रेड चिली पाउडर और हल्का सा सॉल्ट मैंने पहले इसमें ऐड कर दिया था और बाकी टेस्ट करके हम बाद में ऐड करेंगे। इसमें आप चाट मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो ये मैंने इसमें ऐड कर दिया है। थोड़ा सा नमक मैंने इसमें अब इस टाइम पे ऐड किया है और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर जब तक आप इनको रोस्ट कर रहे हैं तब तक हाई फ्लेम रख सकते हैं। अगर आपकी सब्जियाँ थोड़ी मोटी चॉप्ड हैं तो आप इसको लिड से कवर करके भी कुक होने के लिए छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर ये सारी वेजिटेबल्स मेरी अच्छे से कुक हो गई हैं। इसमें मैंने थोड़ी सी देगी मिर्च और चाट मसाला ऐड किया है और अब ये रेडी हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे सेवियाँ। तो सेवियाँ मैंने ऊपर से डाल दी हैं।
ये बारीक वाली जो सेवियां होती हैं इनको कुक होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो एक बार इनको वेजिटेबल के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। कई बार वेजिटेबल में मॉइस्चर के साथ ही ये कुक हो जाती हैं। अगर आपको ज़रूरत लगे तो ऊपर से थोड़े से पानी के छींटे देकर आप इसको कुक कर सकते हैं। लिड से कवर करें और उसके बाद जब ये कुक हो जाए फिर मैंने इसमें एक चम्मच लेमन जूस ऊपर से ऐड किया है और अगेन इसको थोड़ी देर कुक होने के लिए छोड़ा है। ये हमारा वेजिटेबल सेवियों वाला उपमा रेडी है। काफ़ी यमी बनता है और खूब सारी वेजिटेबल्स के साथ में है। आ जाते हैं हम प्रोडक्ट की तरफ। प्रोडक्ट को क्लीन करना बहुत ही इजी है। रनिंग वाटर में जस्ट आप जब यूज़ करें उसके इमीडिएट बाद इसको क्लीन कर लें तो इसमें आपको कोई भी ब्रश या सोप लगाने की ज़रूरत नहीं है हर बार। साथ ही डिसेंट कैपेसिटी के साथ इसका बाउल आता है और इसके अटैचमेंट बहुत ज़्यादा नहीं है तो आपको बहुत ज़्यादा झंझट नहीं होता है। रेगुलर बेसिस पे आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस प्रोडक्ट के बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन आपको जाननी है वो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.